वाईभव एक बहुत ही अच्छा पशुचिकित सक है लेकिन उसके पिता एक दूद के व्यापारी थे इसलिए वाईभव सब को छोड़ कर अपने पिता की याद में दूद का व्यापारी बन जाता है और उसके पिता की गायों का बहुत अच्छे से खयाल रखता है काओ काओ चितना मर्जी उतना काओ तुम्हारी अच्छी सेहत के लिए हरे गास से बेतर और कुछ भी नहीं है इसलिए मैं केत में साल बर सिर्फ गास ही उगा रहा हूँ वाइबव के घर के सामने ही बेसन नाम का एक और लालची दूदवाला रहता है बेसन को जो गास मिले वही उठा कर लाकर अपनी गायों को डाल देता है और उनसे बड़ी बड़ी उम्मीदे लगा कर बैट जाते है जो कभी पूरी नहीं होते है और वो गुस्सा होता रहता है देन बर सिर्फ गास काते रहते हो और चुलू बर दूद देते हो मैं क्या व्यापार करूंगा इस चुलू बर दूद से लगता है तुम्हारा सर्विस ही कतम हो गई है कल सुबा ही तुम्हें बाजार में बेच कर ये एक्स्चेंज में नई गाय लेकर आऊंगा ऐसे अगले दिन सुबहा बेचन अपनी गायों को बेच कर नई गायों को खरीदने के लिए बाजार में जाता है वही पर से गुजार रहा वाईभव अपने पडोसी बेचन को देख कर उसके पास आकर उससे बात करता है क्या बात है बेचन तुम अपनी सारी गायों को लेकर यहाँ पर क्या कर रहे हो? कही इने बेचने का इरादत तो नहीं है ना तुमारा मज़ाक में ही सही है तुम बात बिलकुल सही कहा है वाईभव मैं इससे ठंग हो गया हूँ दिन बर सिर्फ गास काती रहती है लेकिन दूद बिलकुल भी नहीं देती है वाईभव बेचन के घर के सामने ही रहता है इसलिए उसे बेचन के बर्तव के बारे में सब कुछ पता है बेचन को उसकी गलती का एसास दिलाने के लिए वाईभव बेचन से उसकी सारी गाये खरी लेता है जितनी समझदर लगते हो, उतनी समझदर नहीं हो वाइबव तुम ऐसे कहते हुए गायं को देकर पैसे लेकर वहाँ से चला जाता है बेसन वाइबव भी उन गायं को अपने साथ लेकर जाकर बहुत अच्छे से खयाल रखता है वाइबव अपने जॉक्टर दिमाग को इस्तमाल करके ऐसे स्वस्थ कर देता है कि उन्हें दूद देने के लिए एक स्थान बस नहीं होते है इसलिए वाइबव उन्हें एक और आर्टिफिशियल स्थान लगाता है एक एक गाई दस गाईों के बराबर दूद देने लगी थी वो देखकर लालची बेसन का मन बदल जाता है वाइबव मेरा मन बदल गया है मुझे मेरी गाई वापस कर दो और तुम अपने पैसे वापस ले लो वैसे तो तुम मुझे ना समझ कह रहे थे लेकिन आज तुम ही बच्चों जैसे बाते कर रहे हो एक बार में उन गाईों को खरीद लिया है इसका मतलब अब वो तुम्हारी नहीं है अगर तुम्हे अपने गाई वापस चाहिए तो ये केक गाई के ये केक लाग दे कर ले जाओ जिस हिसाब से वो गाई दूद दे रही है ऐसे तो मेरे पैसे येक दो महिने में ही वापस आ जाएंगे आ ठीक है पैसे लो और गाई वापस कर दो ऐसे बेसन हर गाई को एक-एक लाग दे कर खरीद कर अपने घर लेकर जाता है वो गाई दो तिन तिन तक अच्छे से दूद देते है उसके बाद दीरे दीरे दूद देना कम कर देते है और एक हफ़ते बाद पहले जैसे थी वैसे ही हो जाते है बेशन के पास अब बिल्कुल भी पैसे नहीं थे और गाये भी दूद नहीं दे रही थी इसलिए बेशन उन्हें फिर से बाजार में बेजने के लिए लेकर जा रहा था तब ही उसे वाइबर रोक लेता है फिर से कहा चल दिया बेशन बाई अब तो तुम्हारी गाये अच्छे दूद देती है ना पता नहीं तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो या सच में इस बात से अंजान हो ये गाये पहले जैसे ही हो गई है और चुलू बर दूद देने लगी है में तो बर्बाद हो गया ये केक लाक में करी दीती हर एक गाय उसकी बाते सुनकर वाइबर पहले तो हसता है और फिर उसे अच्छे से समझाता है कि वो कौन सी बेवकूफी कर रहा है मेरे दोस्त तुम सिर्फ पेसे कमाना चाते हो लेकिन थरीका नहीं जानते हो इसलिए सडक पर जो गास मिल जाए वही उटा कर लेकर आते हो कुछ दिन मेरे केथ से गास ले जाकर खिलाओ और देखो दूद कैसे नहीं आएगा ऐसे कहते हुए वाइबर उसे उसके पैसे लौटा कर घर बेच देता है कुछ दिन अच्छा घास खिलाने पर गाये भी अच्छे से दूद देने लगती है और बेशन अपने मूर ख़ता को चोड़ कर अच्छे से व्यापर करने लगता है डालपूर नाम के गाव में चिननपपा नाम का एक आलसी व्यक्ति के पास मोहिनी नाम की एक गाय है चिननपपा उस गाय के दूद से व्यापर तो करता था लेकिन उसे घास लाकर नहीं डालता था इसलिए वो गाय खुद ही जाकर गास खाकर आती थी अगर ऐसे गाय मेरे पास होती तो उसे कभी गास की कमी नहीं होने देता कितने समझदर गाय है बिल्कुत सही कह रहा है तू जिसके पास अनमूल चीज होती है उसे वोश चीज की कोई खादर नहीं होती है जब मोहिनी गास काने के लिए जंगल में जाती है तब गाव वाले उसे देखकर ऐसी बाते करते हैं क्यूंकि पूरी गाव में वो एक ही ऐसी गाय थी हमेशा की तरहां गास काने के लिए जंगल में गई हुई मोहिनी को धूप की वज़ा से सारी गास सूखे नजर आती है लगता है आज मुझे जंगल में अंदर तक जाना ही पड़ेगा और कोई रास्ता भी तो नहीं है मेरे पास ऐसे कहते हुए मोहिनी जंगल के अंदर जाकर गास काते हुए वहांखे कुप सूरत नजरों का आनन्द ले रही थी लेकिन उसके मन में जंगली जानवरों का डर भी था और उसका डर सही भी था क्यूंकि दूर कड़ा होकर एक पेड के पीचे से उसे एक शेरनी देख रही थी मोहिनी को उस बात के भनक लगते ही वहांसे निकलने की कोशिश करती है शेरनी भी उसके पीचे पीचे आने लगती है ऐसे दोनों कुछ दूर भागते है भागते भागते शेरनी एक गड़े में गिर जाती है और उसे बहुत ज्यादा चोटे लगती है सुनो गाई मुझे माफ कर दो मैं तुम्हें मार कर खाना चाती थी लेकिन मैं खुद मर रही हूँ तुम्हारे सामने एक परगत का पेड़ है वहाँ पर मेरा एक चोटा बच्चा है जिसकी अभी तक आखे भी नहीं खुली है जब तक वो बड़ा ना हो जाए तब तक क्या तुम्हें उसकी मा बनोगी मोहिनी को उस शेरनी पर तार आसाता है इसलिए वो उस शेरनी की बात मान लेती है और एक शेर के बच्चे की मा बन जाती है उस बच्चे का खयाल रखने के लिए मोहिनी अपना ज्यादा वक्त जंगल में ही गुजरती है ये बात छिनना पा को अच्चे नहीं लगती है बहुत हो गया तुम्हारा तुम शाम को सिर्फ एक या दो गंटे गर के पास रहती हो बाकी के वक्त कहा जाती हो अगर तुम्हारा ये व्यावार नहीं बदला तो अच्चा नहीं होगा चिननापा मोहनी को ऐसे डराता है लेकिन मोहनी उस बच्चे को अकेला नहीं चोड़ सकती थी इसलिए चिननापा कितना जोर देने पर भी मोहनी उस बच्चे को नहीं चोड़ती है ऐसे कुछ दिन गुजरते हैं शेर का बच्चा बड़ा होता है एक दिन मोहनी हर रोस की तरह शेर के बच्चे के पास आ रही होती है तबी उसके पीछे एक जंगली जानवर पढ़ जाता है मोहनी जंगल में इदर से उदर अपनी जान बचाने के लिए भाग रही थी तबी वो शेर का बच्चा उसे देखता है ये तो मेरी मा है और उनकी जान खत्रे में है मुझे मेरी मा को बचाना होगा ऐसे कहते हुए वो शेर का बच्चा भाग कर जाकर मोहनी को उन जंगली जानवरों से बचा लेता है वो देखकर मोहनी खुश भी होती है और दुखी भी होती है क्यूंकि अब उसे उस शेर के बचे को छोड़ना था बेटा, मैं तुम्हारी असली मा नहीं हूँ तुम्हारी असली मा मेरा शिकार करते हुए एक गटे में गिरकर मर गई थी उन्होंने मरते वक्त मुझे तुम्हारा खयाल रखने को कहा था अब तुम बड़े हो गई हो, अपना खयाल रख जकते हो इसलिए मुझे जाना होगा जिसने आपकी जान लेनी चाही, अब उसी के बचे का रक्षा कर रही थी अब बले की मेरी असलि मा नहीं हो, लेकिन असलि मा से कई ज्यादा हो मा आपको जो सही लगे वही कीजिए अब हमेशा अच्छा ही करती हो वो बात सुनकर मोहनी बहुत खुश होती है और वापस गाव में लौट जाती है मेरे कितना कहने पर भी ये बात नहीं सुन रही है कहकर चिननपा मोहनी की पिठाई करता है दूर से देख रहा शेर का बच्चा इंतजार करता है कि चिननपा अकेला होने खा जैसे ही वो अकेला होता है शेर का बच्चा उसे ऐसा डराता है कि चिननपा की तब यत्खराब हो जाती है उसके बात से वो शेर का बच्चा हर वक्त मोहनी के आसपासी रहता है और वो जब भी मुसीबत में होती है तब उसे पता चले बिना ही उसे बचा लेता है ये बात मोहनी के अलावा हर किसी को समझ में आती है और तब से सब उसे अच्छा बरता भी करते है पहले मा ने बेटे के रक्षा की थी और अब बेटे अपनी मा की रक्षा कर रहा है